नमस्कार, फोर साइड्स टीवी में मैं आशुतोष आपका स्वागत करता हूं। Tamil Nadu की राजनीति में Katchatheevu द्वीप का मुद्दा जोर पकड़ता जा रहा है। BJP लगातार Katchatheevu द्वीप Sri Lanka को दिए जाने की आलोचना कर रही है। वहीं Congress का तर्क है कि BJP ऐसा चुनावी फायदे के लिए कर रही है। भारत और Sri Lanka के बीच एक छोटा सा निर्जन द्वीप Katchatheevu इन दिनों सुर्खियां बटोर रहा है। PM Narendra Modi ने 1974 में इस द्वीप को Sri Lanka को देने के लिए Congress Party की आलोचना की। विदेश मंत्री एस जयशंकर ने कहा कि पूर्व प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू Katchatheevu को बिना महत्व के एक छोटे द्वीप के रूप में देखते थे।
Katchatheevu द्वीप आजकल चर्चा में है। BJP लगातार इस द्वीप का मुद्दा उठा रही है। ये पाक जल डमरू मध्य में दो सौ पिचासी एकड़ का द्वीप है जो भारत और Sri Lanka को अलग करता है। Katchatheevu भारतीय तट से 33 किलोमीटर और उत्तरी Sri Lanka में जाफना से लगभग बासठ किलोमीटर दक्षिण में है। इसकी लंबाई 1.6 किलोमीटर और चौड़ाई 300 मीटर से कुछ अधिक है। 1974 में तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी द्वारा भारत श्रीलंकाई समुद्री समझौते पर हस्ताक्षर करने के बाद Katchatheevu Sri Lanka का हिस्सा बन गया था। विदेश मंत्री एस जयशंकर ने कहा कि Sri Lanka ने छह हजार एक सौ चौरासी भारतीय मछुआरों और एक हजार एक सौ पिचहत्तर जहाजों को हिरासत में लिया है। ऐसा इसलिए क्योंकि भारत ने Katchatheevu को Sri Lanka को सौंप दिया और मछली पकड़ने का अधिकार छोड़ दिया। इस द्वीप का इस्तेमाल पारंपरिक रूप से दोनों देशों के मछुआरों द्वारा किया जाता था, लेकिन समझौते के बाद से इस क्षेत्र में जाने वाले भारतीय मछुआरों को अक्सर श्रीलंकाई अधिकारियों की कार्रवाई का सामना करना पड़ता है। इनमें से अधिकतर मछुआरे Tamil Nadu के रहने वाले हैं। 1974 में Tamil Nadu की डीएमके सरकार ने Sri Lanka के साथ समझौते पर हस्ताक्षर करने से पहले उसके नजरिए पर विचार न करने के लिए Congress का विरोध किया, लेकिन नतीजा कुछ नहीं निकला। अब BJP ने इस मुद्दे को फिर से उठाया है और Congress और डीएमके को आड़े हाथों लिया है। 50 साल बाद भी द्वीप विवाद Tamil Nadu की राजनीति में तूल पकड़ता जा रहा है। ऐसा इसलिए है क्योंकि राज्य के मछुआरों पर हमले तमिल लोगों के मन में गहरी भावना पैदा करते हैं। Tamil Nadu में 13 जिले हैं। इनमें ज्यादातर मछुआरा समुदाय के लोग हैं। BJP का कहना है कि Congress और डीएमके ने उन मछुआरों को विफल कर दिया है जिन्हें katchatheevu के आसपास के पानी में मछली पकड़ने के लिए हिरासत में लिया गया है। Congress का आरोप है कि भाजपा 2024 के आम चुनाव से पहले Tamil Nadu में ज्यादा सीटें जीतने के लिए इस द्वीप के बारे में बात कर रही है, जहां उसके पास एक भी लोकसभा सीट नहीं है। Congress नेताओं का ये भी तर्क है कि सीमा परिक्षेत्रों के आदान-प्रदान के लिए बांग्लादेश के प्रति modi सरकार के मैत्रीपूर्ण इशारों के समान katchatheevu को एक मैत्रीपूर्ण समझौते के हिस्से के रूप में Sri Lanka को दिया गया था। लोकसभा चुनाव से कुछ दिन पहले katchatheevu को लेकर राजनीति गर्मा गई है। देखना होगा कि चुनाव में इससे किसे फायदा मिलेगा।
ताजा तरीन खबरों में बने रहने के लिए देखते रहिए 4 साइड्स टीवी।